जैस्रीकृष्ण मित्रों फिर एक बार बहुत-बहुत हार्दिक स्वागत है आप सभी का आज हम बात करेंगे आज के राशिफल की और आज के राशिफल में आपके प्रेम संबंध और बैभाईक संबंधों की चर्चा करेंगे और ये राशिफल चंद राश पर आधारी थे यानि मून साइन पर जिन लोगों को अपनी राश नहीं पता है वो लोग अपनी जन कुंडली में ये देख लें कि चंद्रमा उनकी किस राशी में है जिस राश में चंद्रमा है वो ही उनकी राशी है जिनके पात जन कुंडली ही है वो अपने नाम के पहले अच्छर से अपनी नाम राशी जान सकते हैं और ये राशी फल अपनी नाम राश से देख बस सुन सकते हैं तो चलिए मित्रों सुरू करते हैं सबसे पहले चंद्रमा का गोचर जानते हैं तो चंद्रमा का गोचर आज के दिन मेस राशी में रहन को मिलेंगे आज साथी के साथ संबंधू में एक दूसरे पर विश्वाज भी बढ़ेगा और प्रेम संबंधू में काफी मदがृता भी रहेगी और आप दोनों एक दूसरे के साथ समय युक्याथ और किसी से मित्रबस समंदों है प्रेम समंदों में बदलना चाहते हैं या फिर किसी से मित्रता का हाथ बढ़ाना चाहते हैं तो वहाँ पर भी आज के दिन आपको अच्छे परणाम मिलेंगे आपको साथ ही मिल सकता है और अगर आपके प्रेम समंदों में कोई मत्भेद आप आपकी प्रेमी प्रेमिका के साथ कुछ दिनों से चल रहे हैं तो आज के दिन आप प्रियास कर सकते हैं और आपके मद्भेदों में आपको सकारात्मक प्रणाम देखने को मिलेंगे यानि कि आपकी मद्भेद समाप्त हो सकते हैं बैवाइक संबंद अच्छे रहेंगे वहाँ पर संबंदों में मदूरता देखने को मिलेगी जीवन साथी के साथ संबंदों में काफी मदूरता रहेगी लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि जीवन साथी से बात करते बग थोड़ा सा आप गलप हैमियों को बीच में ना आने दें करूत को काबू रखें बात बिबास से बचें और अगर आपके जीवन साथी के साथ कोई मद्भेद कुछ दिनों से चल रहे हैं तो प्रयास किया जा सकता है वहाँ पर भी सफलता देखने को मिल सकती है ससुराल पच्च के लोगों के साथ समंधों में आज के दिन आपको थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि माड़ी पर सयम रखकर ही बात चित करनी है बढ़ना वहाँ पर बात बिबात हो सकता है और अगर आपके बात बिबात संभव है यहीं आपका प्रेमी प्रेमिका आपकी छोटी छोटी बातों को लेकर बहस कर सकता है और बात बिबात हो सकता है और अगर आप सिंगल है और किसी से मित्रता करना चाहते हैं किसी के साथ डेट पर जाना चाहते हैं मुलाकात करना चाहते हैं तो आज क के दिन आप प्रياस करते हैं उन मदवटों को समाब्ट करने का तो थोड़ा सा आप ध्यान रखें कि करोध आगे ना ने दें बढ़ना आप के मद्वट समाब्ट तो नहीं होंगे और बढ़ सकते हैं और अगर आप बैबयवायक समंदों में जीवन साथी के साथ समंधों में अगर आपका कोई बात बिवाद चल रहा है तो वहाँ पर आज के दिन आप प्रियास करें लेकिन वहाँ पर भी क्रोध को कागूर रख कर हैं तो यह आपको जीवन साथी के साथ मत्भिध को दूर करने में सफलता मिल सकती है और जीवन साथी के साथ समंद अच्छे रहेंगे वहाँ पर आपके आज के दिन मधुलता बनी रहेगी और अगर आपके सस्राल पच्छ के लोगों के साथ कुछ दिनों से कोई बात दिबात चल रहा है तो अगर आपको समाप्त करना है तो उसके लिए आज का दिन आगे आज आपके प्रेमी प्रेमिका के साथ समंद्दों में मधुलता रहेगी और आज आपका प्रेमी प्रेमिका के साथ कोई पूरी तरह से भी contact situation में बदल सकती हैं अगर आप इस प्रष्टा से अपनी बातों को रखते हैं और अगर आप ने गलती की है और उसे स्वारी भी बोलते हैं तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा आप सिंगल हैं किसी से मित्रता चल रही है उन मित्रता बस समंधों को प्रेंट समंधों में बदलना चाहते हैं या फिर किसी से मित्रता का हाथ बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज का दिन अच्छा है और अगर आपके प्रेमी प्रेमिका के साथ आज के दिन आप मुलाकात करना चाहते हैं तो वहां पर भी आज के दिन आपको अच्छे प्रणाम देख योग करेगा और अगर आपका जीवन साथ ही कोई व्यापार कारोबार नौकरी करता है तो वहां से आपको लाब भी देखने को मिल सकता है और सशुराल पच्च के लोगों के साथ आज के दिन संबंद सामानी रहेंगे और अगर आपके कोई एक्स्ट्रा मेरिटल अफियर है तो वहां पर आज के दिन संबंद बहुत अच्छे नहीं रहने वाले करकराशी वाले लोगों को प्रेम संबंदों में आज के दिन सामानी प्रणाम मिलेंगे आज आपके प्रेमी प्रेम का गेसाथ संबंद तो मधूर रहेंगे लेकिन आप वहस से बचे इस बात का धियान रखें और प्रोध को बिल्कुल आगे ना आने दें अगर प्रोध भी आगे आता है तो उसमें भी दिक्कत हो सकती है हाला कि प्रेम समंदों में आज के दिन पर ना अच्छे ही रहेंगे और अगर आप सिंगल हैं किसी से मित्रता करना चाहते ह हैं दे सकते हैं वहाँ पर धैरे और सहीम के साथ बात चित करें आपको सफलता मिल सकती है और अगर आपके कोई मतभेद आपके प्रेमी प्रेमका के साथ कुछ दिनों से चल रहे हैं तो उन मतभेदों को भी सबाब करने का प्रियास आप कर सकते हैं लेकिन वहाँ पर भी ए और अगर आपके कोई एक्स्ट्रा मेरिटल अफ्यर है तो वहां पर आज के दिन प्रड़ाम अच्छे देखने को मिलेंगे और आपके सब्सक्राइब के साथ आज संबंद काफी मधुर रहने वाले सिंगराशी सिंगराशी वाले लोगों को प्रेम संबंद में आज के दिन अच्छे प्रड़ाम देखने को मिलेंगे आपके प्रेमी प्रेमिका के साथ संबंद मधुर रहेंगे और आप अपने प्रेमी प्रेमिका के साथ कहीं बाहर मुलाकात कर सकते हैं घुमने फिरने जा सक अगर आप सिंगल हैं साथी की तलास में हैं किसी से मित्रबस समंधों को प्रेम समंधों में बदलना चाहते हैं या फिर आप किसी से मित्रता करना चाहते हैं प्रस्ताव देना चाहते हैं वहां पर आज आप दे सकते हैं लेकिन क्रोज से बचें अगर वहां पर प्रोधा आप दिखाते हैं तो आपके प्रेणाम अच्छे नहीं मिलेंगे धैरे और सैयम के साथ आपको सफलता मिल सकती है TOMAG के साथ कुछ दिनों से कोई मतभेद चल रहे हैं तो आप उन मतभेदों को भी आज समाप्त करने का प्रयास कर सकते हैं बैवाहिक सम्मंद आज के दिन अच्छे रहेंगे वहाँ पर आपके जीवन साथी के साथ काफी मधूर सम्मंद रहेंगे जीवन साथी आपका प्रत्यक्षेत्र में सहयोग भी करेगा और अगर आपके जीवन साथी के साथ कोई मतभेच चल रहे हैं तो वो भी समाप्त हो सकते हैं और आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं घुने-फ्रिने का प्लान कर सकते हैं या जा सकते हैं और वहाँ पर भी सम्मंद मधुर रहेंगे और ससुलाल पच्च के लोगों के साथ सम्भब ज़ाद अच्छे आज नहीं रहेंगे क्योंकि आपकी बाड़ी के चलते वहाँ पर बात बिवाद हो सकता इस बात का ध्यान रखें और अगर आपके कोई एक्ष्ट्रा मेरिटल अफेर हैं तो वहाँ पर भी आज के दिन सामाने प्रणाम ही मिलेंगे कन्या राशी कन्या राशी वाले लोगों को प्रेम समंदों में आज के दिन अच्छे प्रणाम नहीं मिलेंगे आज आपके साथी के साथ पुरानी बातों को लेकर गलप फैनियों को लेकर बात बिवाद संभब है इसलिए इस बात को ध्यान रखें कि आज आप प्रेम समंदों में बहुत ही अपने साथी के साथ सामाने तरीके से बिभार करें कोई भी ग्रोध नहीं दिखाएं गलत प्रेमिया नहीं पालें बढ़ना बाद बिवाद हो सकता है अगर सिंगल हैं साथी की तलास में हैं मित्रता करना चाहते हैं या फिर मित्रबस समंदों को प्रेम समंदों में बदलना चाहते हैं डेट पर जाना चाहते हैं मुलाकात करना चाहते हैं आज के दिन टालें आपको सफलता मिलती हुई नहीं दिख रही है और अगर आपके प्रेमी प्रेमिका के साथ कुछ दिनों से कोई मत्भेद चल रहे हैं तो वो मत्भेद भी आज के दिन समाथ होते हुए नजर नहीं आ रहे हैं तो कन्या राशीवालों के लिए कुछ इस तरह है कि प्रेम समंधों में प्रणाम मिलेंगे वैभाहिक सम्मन्दों की बात करें तो वैभाहिक सम्मन्दों में आज के दिन वहां पर भी आपकी बाणी के चलतें आपके जीवन साथी के साथ बाद बीवाद संभब है इसलिए वहाँ पर आप बाणी पर स양म रखें और अपने ससुरालपच के लोगों के साथ भी सम्मंद आज के दिन अच्छे रहेंगे और अगर आपके कोई extra marital affair हैं तो वहाँ पर आज के दिन आपको सामाने प्रणाम मिलेंगे तुलाराशी तुलाराशी वाले लोगों को आज के दिन प्रेम सम्मंदों में अच्छे प्रणाम देखने को मिलेंगे और आपके प्रेमी प्रेम का के साथ सम्मंद भी बेतर रहेंगे और अगर आपके कोई मद्धेद चल रहे हैं प्रेमी प्रेम का के साथ तो वो मद्धेद भी दूर करने का आप प्रयास करें आज आपका प्रेमी प्रेमिका आपको बहुत प्रेम करेगा आपसे मिठी मिठी बाते भी करेगा लेकिन ध्यान रखें कि अगर आपने कुछ दिखाया तो बात बिगर सकती है और अगर आप सिंगल हैं किसी से मित्र बस समद्धों को प्रेम समद्धों में बदलना चाहते हैं या फिर मित्रता है तो आप उस मित्रता को प्रेम समद्धों में बदलना चाहते हैं या फिर کिसी को प्रिस्ताव देना चाहते हैं, उसके लिए भी दिन अच्छा है, आप प्रयास कर सकते हैं, सफलता मिल सकती है, और अगर आपके प्रेमी प्रेमिका के साथ कुछ दिनों से कोई मद्भेद चल रहे हैं, तो उनको भी समाप्त करने का प्रयास आज के दिन किया तो धर्गल फेमियों से बचें और अगर कोई मद्वेत पहले से चल रहे हैं तो वो आज समाप्त होते वे नज़र नहीं आ रहे हैं ससुलाल पच्च के लोगों के साथ आज समंद आपके ज़्यादा अच्छे नहीं रहेंगे और अगर आपके कोई एक्स्ट्रा मेरिटल अफ सकता है बियर्त का बात विवाद हो सकता है और अगर स्कूठ पर नहीं किया जाएगा और मित्रता अगर आपके प्रयम का कोई मतभेद चल रहे हैं कुछ दिनों से तो उन मतभेदों को भी समाप्त करने का समाप्त होते हुए नजर नहीं आ रहे हैं और बैभाईक समंद्र आज के दिन अच्छे रहेंगे लेकिन जीवन साथी के स्वास्त का धहान रख कर चलना होगा और जीवन साथी से भी बेर्द के बाद विवास से बचना होगा इस बात का विश्यस ध्यान रखकर चलना होगा आपको ससुराल पच्च के लोगों के साथ आज के दिन बहुत मधुर संबंध रहेंगे और अगर आपके कोई एक्ष्ट्रा मेरिटल अफेर हैं तो वहाँ पर भी संबंधों में आज के दिन रोमांच बना रहेगा धनुराशी धनुराशी वाले लोगों को प्रेम संबंधों में आज के दिन काफी अच्छे प्रणाम देखने को मिलेंगे आज आपके प्रेमी प्रेम का के साथ संबंधों में काफी विश्वास भी बढ़ेगा और एक दूसरे के साथ संबंधों में एक दूसरे का विश्वास ज़्यादा जीत पाएंगे और अपने साथी की बातों को मनेंगे भी और आपका साथी आज आप से बहुत प्रेम करेगा रोमांच भी हो सकता है और अगर आप सिंगल हैं साथी की तलास में हैं किसी से मित्वत समंधों को प्रेम समंधों में बदलना चाहते हैं मुलाकात करना चाहते हैं डेट पर जाना चाहते हैं तो वहां पर भी दिन अच्छा है लेकिन तनाओ को बीच में ना आने दे और अगर आपके प्रेमी प्रेम का के साथ कुछ दिनों से कोई मद्भेद चल रहे हैं तो वो आज के दिन पूरी तरह तो आपके समाप्त नहीं हो होंगे लेकिन आज आप प्रेयास अबस्य कर सकते हैं तो आगे चल कर आपके मद्भेद समाप्त हो सकते हैं बैवाइक समंदों में आज के दिन बहुत बहुत बहुतर प्रणाम मिलेंगे जीवन साथी से अगर कोई मद्भेद आपके चल रहे हैं तो वो मद्भेद आज के दिन समाप्त हो सकते हैं और आप अपने जीवन साथी को आज के दिन मना सकते हैं ससुराल पच्च के लोगों के साथ प्रणाम उतने अच्छे नहीं मिलेंगे सामाने रहेंगे और अगर आपके कोई एक्ष्ट्रा मेरिटल अफेर हैं तो वहां पर भी आज के दिन आप बहस और बात बिवास से बचें यहीं आपके लिए अच्छा रहेगा मकर राशी मकर राशी वारे लोगों की बात करें तो प्रेम समंदों में आज के दिन आपको सामाने प्रणाम मिलेंगे लेकिन आपका प्रेमी प्रेम का आपके परिवार के किसी सदस्य को लेकर कोई ऐसी टिकाटिपड़ी कर सकता है जिससे आपके प्रेमी प्रेम के साथ आ सारी बातों को जाचे परखे और हो सके तो आज डाल दे तो भेतर रहेगा और अगर प्रस्ताव देते हैं तो धेरे और सभय उर्साइम के साथ को आज को आगे नाने दें तो हो सकता है कि आज के दिन आपको सफलता मिले बढ़ना परड़ाम सामान नहीं मिलेंगे और अगर आपके प्रेमी प्रेमीका के साथ कोई मद्वyahत कुछ दिनों से चल रहे हैं तो वो मद्वyahत भी मकर राशीवालों के आज समापध होते विए नहीं दिख रहे हैं और मकर राशीवालों के वैभाइक समंदों में आज के दिन अच्छे प्रणाम मिलेंगे जीवन साती के साथ संबंधों में मधूरता बनी रहेगी और ससुलाल पच्च के लोगों के साथ आपके संबंध आज अच्छे रहेंगे और अगर आपके कोई एक्स्ट्रा मैटरल अफेर हैं मकर राशी वालों को एक्स्ट्रा मैटरल अफेर में आज के दिन बहुत अच्छे प्रणाम देखने को मिलेंगे खुम्भराशी वाले लोगों को प्रेम संबंधों में आज के दिन अच्छे प्रणाम देखने को मिलेंगे और जो लोग सिंगल हैं साथी की तलास में हैं उनकी ये तलास आज के दिन पूरी हो सकती है और कुम्मराशी वालों को जिन लोगों के प्रेम समंदों में मद्भेश चल रहे हैं वो भी प्रयास कर सकते हैं और आज वो मद्भेश समाप्त भी हो सकते हैं बैभाईक समंदों में आज के दिन अच्छे प्रणाम देखने को मिलेंगे जीवन साथी के साथ समंदों में अधूरता बनी रहेगी जीवन साथी के साथ भी कहीं भूमने फिरने का प्लान दो सकता है और आप जा सकते हैं और वहाँ पर समंदों आपके और मदूर होंगे और जीवन साथी के साथ अगर कोई मद्भेज चलने हैं तो उनको भी दूर करने का प्रयास आज के दिन किया जा सकता है वहाँ पर भी दिन अच्छा है बैभाईक समंदों अच्छे ही रहेंगे और सस्वाल पच्च के लोगों के साथ समंदों में आज के दिन अच्छे परणाम नहीं मिलेंगे और अगर आपके कोई एक्ष्ट्रा मेरिटल अफ्यर है तो वहाँ पर भी आज के दिन परणाम सामान ही मिलेंगे मेन राशी में राश वाले लोगों को प्रेम समंदों में आज के दिन बहुत अच्छे प्रणाम नहीं मिलेंगे आज आपकी बाणी के चलते आपके प्रेमी प्रेमिका के साथ बात बिबास समभब है और आपके परिवार के किसी सदस्य को लेकर भी आपके प्रेम समंदों में आज अन्मन हो सकती है और अगर आप सिंगल हैं साथी की तलास में हैं किसी से मुलाकात करना चाहते हैं केट पर जाना चाहते हैं प्रिष्टाव देना चाहते हैं आज आप सबनता मिलती हूई नहीं दिख रही हैं और अगर आपके कोई म्त बेट चल रहे हैं अपने प्रेमें और जीवन साथी के साथ भी आज के दिन आपको बाणी पर सयम रखना बहुत आवश्यक होगा बरना आपके कुरोथ के चलते आपके समंद खराब हो सकते हैं। ससुराल पच्च के लोगों के साथ आज के दिन आपके समंद अच्छे रहेंगे और अगर आपके कोई एक्ष्ट्रा मेरिटरल अफ्यर हैं तो वहाँ पर आज के दिन आपको ज़्यादा अच्छे पड़ाम देखने को मिलेंगे। तो मित्रों यह था आज का राशिफल, यह राशिफल सामाने राशिफल है, सभी जात्कों पर पूर्णूप से प्रभावी होगा, ऐसा सम्भब नहीं है। क्योंकि आपकी जन्म कु लीमे ग्रहों के श्थिति और आपकी वर्त मदसा और उंतर्धसा और प्र घरआ के श्थिति इन सभी बातों पर बहुत कुछ निल्वर करता है आप सभी स्वस्त रहें, आयुश्मान रहें धनवान रहें ऐसी मेरी श्री कुष्ण भगवान से प्रात्रा है जै श्री कुष्ण